और मेरे भाई बहन, उम्मीद करता हूं आप brahmacharya ka palan कर रहे होंगे, चाहे 10 दिन हुए हो, 20 दिन हुए हो, बढ़ते रहे आगे। हम सब मिलकर एक लंबा सफर तय करने जा रहे हैं। हार मत मानिएगा क्योंकि बहुत आगे जाएंगे आप। आज के इस वीडियो में हम लोग दो बातों को कवर करेंगे। सबसे पहला है मॉर्निंग रूटीन क्या होना चाहिए, सुबह की शुरुआत कैसे करें, और दूसरा है अपने मोबाइल फ़ोन को कैसे सही तरीके से इस्तेमाल करें। जब भी आप इस वीडियो को देखें, आज हम सब मिलकर एक वादा करते हैं, हम हमेशा दर्द को चुनेंगे, तकलीफ को चुनेंगे असली मजे के लिए, जो जिंदगी भर हमारे साथ रहेगा। हम खोखले मजे, हम पल भर के मजे के पीछे नहीं भागेंगे जो हमें जिंदगी भर का दर्द दे, तकलीफ दे। brahmacharya से एक लड़के की जिंदगी पूरे तरीके से बदल गई, क्योंकि वही लड़का जो सुबह उठता था छह साढ़े छह बजे के करीब, सबसे पहले अपना मोबाइल फोन खोलता, मैसेज चेक करता, स्क्रॉल करता। छह से सात बज गए, सात से आठ, आठ से नौ, अभी दिन की उसकी शुरुआत ही नहीं हुई है कि मोबाइल में कुछ ऐसा वो देख लेता जिससे एक बार, दो बार, तीन बार उससे brahmacharya टूट जाता। सोच कर देखें, दिन की शुरुआत में ही वो खत्म हो गया। लेकिन brahmacharya पालन करने के बाद यही इंसान बदल चुका था। इस भाई ने ब्रह्म मुहूर्त में उठना स्टार्ट कर दिया, सूरज निकलने से डेढ़ घंटे पहले का समय, और उगता हुआ सूरज इस लड़के की चमक को साफ-साफ देख पा रहा था। जब सारी दुनिया सो रही थी, ये जाग चुका था। जस्ट इमेजिन वो शांत वातावरण, कोई नहीं है, आप निकल गए हैं सुबह सुबह टहलने के लिए, ताजी हवा चल रही है, हरी हरी घास, कोयल की मधुर आवाज। ये मित्र हमसे कह रहे थे कि लग रहा है अब नया जीवन मिला है, ये तो स्वर्ग है। इसके बाद ये प्राणायाम करते हैं, पूरक, आभ्यंतर प्राणायाम, रेचक और बाह्य प्राणायाम। ये brahmacharya की एनर्जी को पूरे शरीर में फैलाता है, आलस्य को खत्म कर देगा। जो भी डिप्रेशन है, तनाव है, आप एकदम चिंता मुक्त हो जाएंगे। सबसे पहले गहरी सांस लें, जितना आपसे हो पाए उसको रोकें, जितनी देर तक कर पाएं। रोकने के बाद उस सांस को बाहर की तरफ एक्सहेल कर दें। जब सारी हवा बाहर निकल जाए तो अपने पेट को अंदर करके थोड़ी देर तक वैसे बैठें। अगर आप 10 मिनट भी इसका अभ्यास करते हैं हर दिन, भाई आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, कोई नहीं रोक पाएगा। इसके बाद ये घर आते हैं वापस, मेडिटेट करते हैं, अपने गोल्स को विजुअलाइज करते हैं, देखते हैं कि मैं कामयाब हो रहा हूं, जो मेरा टारगेट है, मेरा गोल है, मैं उसको हासिल कर रहा हूं। यानी बुरे विचार, नेगेटिविटी के लिए कोई जगह नहीं है। पॉजिटिव सोचना है और बड़ा सोचना है। इसके बाद पशु पक्षियों के लिए भोजन तैयार करते हैं और हमारे brahmacharya challenge को लेने के बाद इन्होंने तांबे के बर्तन में पानी पीना शुरू कर दिया है खाली पेट, अंकुरित चना, हरी मूंग का सेवन करते हैं और फिर एक अच्छी सी स्पिरिचुअल किताब पढ़ते हैं। 21 दिनों तक इस रूटीन को ट्राई करके देखें और फिर इसका अपडेट दें इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में।
सबूत भी नहीं चाहिए होगा कि कितना कुछ बदल जाएगा, आप खुद सबूत होंगे। brahmacharya ka palan करते हुए अपने मोबाइल फोन का कैसे यूज करना है, सारी चीजें मैं आपसे शेयर करूंगा एक एक करके। लेकिन आज एक बहुत ही जरूरी बात आपसे कहने जा रहा हूं। चैटिंग को लेकर एक रूल बना लें। किसी से भी आप बात कर रहे हैं, टेक्स्ट कर रहे हैं, तो एक नियम बनाएं अपने लिए कि हाँ और ना में अगर मैं काम निकाल सकूं, इससे अगर मेरा काम हो जाए तो मैं ऐसा ही करूंगा। लेकिन अगर सामने वाले को कुछ और कहना हो तो उससे कहें कि भाई मुझे फोन करो। इसको फॉलो करके देखें, ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। मान लीजिए किसी से भी बात करनी हो फोन में, तो आप फोन को स्पीकर पे रखें, पहली बात। अपने घर वालों के सामने बैठकर बात करें। इससे ज़्यादा इधर उधर की बात नहीं होगी, स्पष्ट होगी बात और आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। और दूसरा ये कि उससे कोई गलत तरह की बातचीत आगे नहीं बढ़ेगी। अब हो सकता है कुछ लोग ये भी बोलें कि भाई मेरे दोस्त ऐसे हैं जिनसे मैं फ़ोन पर कभी स्पीकर में बात नहीं कर पाऊंगा। तो यहीं पर बात आ जाती है संगति की, कि कैसी संगति है, वो कैसी बातचीत कर रहे हैं। अगर वो उस तरह की बातचीत कर रहे हैं गलत तरह की, तो आप समझदार हैं, आपको क्या करना है। दोस्तों, एक साल brahmacharya का चैलेंज है जिसमें हम सब साथ हैं। हर दिन का अपडेट आपको मिलता रहेगा उसका हमारे telegram चैनल पर, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप Illuminati Show लिखकर भी सर्च करेंगे वहां पर तो आपको मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में।